नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करेंगे कि किसी विषादी शुदा ओरत को कैसे वश्मे करें दोस्तो अगर आप भी किसी शादी शुदा ओरत भाबी या पड़ोसन को चाहने लगे हैं और उसे अपने दिल की बात नहीं कह पा रहें और आप यह चाहते हैं कि वो औरत खुद आकर अपने प्यार का इजहार करें तो दोस्तों यह विधी आपकी मनो कामना अवश्य पूर्ण करेगी तो आईए जानते हैं कि इस वशीकरन विधी के बारे में जिसका प्रयोक कर आप किसी बिस्क्री, शादी शुधा औरत, भावी, पड़ोसन को आसानी से वश्मे कर सकेंगे इस विधी क्यों करने के लिए आपको कुछ सामकरी की जरोत होगी जिस वश्मे करना है उसकी फोटो लाल सिंदूर, कपूर की टिक्की, अपना खुद का नया या पुराना कपड़ा, कैसर, साथ चावल के दाने और चीनी मिला हुआ मिठा पानी इस वश्मे करन विधी के द्वारा पुरुष जिस शादी शुदा ओरत को वश्मे करना चाहता है उस ओरत की फोटो को लेकर फोटो पर अच्छे से सिंदूर लगाए फिर कपूर की टिकी, कैसर, चावल के दाने अपने नय या पुराने कपड़े में बांध ले दाएं हाथ में यह पकड़े और बाएं हाथ में चीनी मिला हुआ मिठा पानी ग्लास में डाल कर पकड़ ले और उसके बाद बेट कर इस वश्मे करन मंत्र का ग्यारा बार जाफ जाएं हैं किसी सुन्सान जगए पर जाकर यह सामघ्रिश जलाद दोस्तों यह विदि करने की देर हें और प्यार आपके पास दोड़ा चला अएगा शाधियू शुदा औरत को वश्मे करने की यह सबसे आसान वह प्रभावशाली विधी है दोस्तो इस विदिंगा प्रव कि समस्या हो या यह वी दी समझ में ना आए तो एक बार अवश्य कुछ